ये एक बहुती रहस्य में सहर है जो चाइना के एक बहुती फेमस लेक के नीचे मौजूद है जी हाँ मैंने नीचे कहा इस सहर का नाम दलायन सिटी है इस सहर को करीब हजार साल पहले आप देख सकते थे ये उस समय मौजूद थी पर इसके उपर लोगों ने एक जिल बना दिया और इसलिए अब जब आप इसे उपर से देखोगे तब आपको कोई सहर नहीं दिखेगा सिर्फ पानी दिखेगा इस सहर को पूरी तरह से पानी के नीचे डुबा दिया गया पर कई सालों बाद इसकोबा डाइवर्स ने इसे डिसकवर किया कई डाइवर्स ने इस जगा की तस्वीर भी खिची अजीब बात यह है कि उस समय की बिल्डिंग्स और मौनुमेंट्स आज तक इस जगा पे मौजूद है और ये काफी अच्छी हालत में भी है इस जगा पे बिल्डिंग पे इंसान की बनी हुई आकरितिया आज भी मौजूद है साइन्टिस्ट को पता चला कि ये मौनुमेंट करीब हजार साल पुराना है पर इसकी डीटेल्स किसी भी जगा पर नहीं पाई गई उस समय के साशकों ने इस सहर के उपर आखिर जिल क्यू बनवा दिया और वो इसे पबलिक की आखों से दूर क्यू ले गया ये कोई भी नहीं जानता विचारकों का मानना है कि ये पहले एक खास्ता खेलता सहर हुआ करता था पर किसी रहस्यमाई घटना के चलते ये सहर खत्म हो गया पर बिल्कूल एटलांटिस की लॉस्ट सिटी की तरह ये भी एक रहस्य बन के रह गई है आज कल इस लेक को टूरिस्ट डेस्टिनेशन बना दिया गया है अगर आप चाइना विजिट करें तो इस जगा पे आप स्कूबा डाइब जरूर करना चाहेंगे नमबर थ्री नौर्थ सेंटिनेल आईलेंड ये दुनिया की उन जगाहों में से है जहां आप जा नहीं सकते अगर आप वहां चल भी गए तो आप वापस नहीं लोटोगे इस जगा को दुनिया की हार्डेस्ट प्लेस टू विजिट कहा जाता है मैं आपको एक्स्प्लेन करूंगा कि ऐसा क्यों ये सेंटिनेल आईलेंड बे ओफ बेंगॉल के अंडमान निकोबार आईलेंड में से एक है ये बहुत ही अजीब बात है कि आज भी दुनिया में ऐसे लोग मौजूद है जिनको मौबाइल फोन या इंटरनेट की कोई जानकारी नहीं है ऐसी ही एक ट्राइब मौजूद है इस आईलेंड में जो आज की टेकनोलोजी से बिल्कुल भी परिचित नहीं है ये लोग उन कम्यूनिटीज में से हैं जो बिल्कुल अब परिचित है इस जगा पे रहने वाले लोग बाहरी इंटरफेरंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं अगर आप इस आईलेंड पे जाओगे तो वो आपको जिन्दा नहीं छोड़ेंगे इन्हें बाहरी दुनिया से कॉन्टैक्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं है इस जगाँ पे वो किसी भी बहारी इंसान को आने नहीं देते हैं इस जगाँ पे जो लोग रहते हैं उन्हें सेंटेनिलीज कहा जाता है ये सेंटेनिलीज उन एंशेंट हुमन्स की पीडी है जो अफरीका के जंगल में रहते थे ये सुरुवात के कुछ ancient humans में से एक है ये लोग और इनके पूरवज इस छोटे से island पे पिछले 60,000 साल से रहते आ रहे हैं इससे कोई ने फर्क पड़ता कि आप कौन हो अंजाने में ये आपको हमेशा एक ही तरह से treat करेंगे धनूस और भाले से अगर आप उनको वहाँ पे जाके खाना और कपड़े भी दो तो वो उन्हें accept नहीं करेंगे 2004 की सुनामी में जब rescue team वहाँ पे गई थी उन लोगों को बचाने के लिए तब भी वो लोग इन rescue members को वहाँ से भगा दिये थे उस समय जब इंडियन नेवी helicopter पे rescue team वहाँ पे पहुंची तब उन्होंने बह हेलिकॉप्टर के तरफ शूट कर दिया इस ट्राइब के बारे में बहुत कमी information available है इनकी भासा unknown है और इनकी आदते भी यह पूरा आइलेंड खना जंगल में घीरा हुआ है इसलिए हम लोग इनको उपर से observe भी नहीं कर सकते हैं कि यह आखिर अपने जिन्दगी को जीने के अंदर ही आता है पर सायधी यह लोग जानते होंगे कि यह लोग इंडिया में रहते हैं इनके साथ बात करने की कोशिस friendly contact करने की कोशिस बहुत बात की गई है पर वो हमेशा गलत तरीके सही रियाक करते हैं इसलिए government भी इस जगा पे help करने के लिए जाना छोड़ दी और इ इस जगा पे ना जाये पर अभी भी घटनाय होती रहती है जब मचवारे इस जगा के आसपास भी जाते हैं तब ये लोग उन्हें मार देते हैं क्योंकि इन्हें बाहरी interference बिल्कुल भी पसंद नहीं इन लोगों के पास कोई technology भी नहीं और नहीं medical science इन लोगों के पास किसी बिमारी का टीका करन भी नहीं होता तो ये लोग बिमारी से कैसे बसते होंगे ये island और यहां के निवासी ऐसी drastic हालत में भी बिना किसी बाहरी interference और help को ignore करके कैसे जी लेते हैं ये अभी तक एक mystery बनी हुई है number two the overton bridge Scotland में एक बहुत ही रहस्यमय bridge है जिसका नाम है overton bridge इसे 895 में एक civil engineer H.E. Milner ने बनवाया था ये एक ऐसी जगा है जहां कुत्ते suicide कर लेते हैं और लोग आज तक पता नहीं कर सकें कि कुत्ते आखिर वहाँ suicide करते क्यूं है ये bridge इसकी नीचे से बहती हुई पानी की stream के करीब 45 feet उपर है साल 1950 से लेकर आज तक लगभग one dog per year के हिसाब से 50-60 कुत्ते की मौत हो चुकी है कुत्ते suicide कर लेते हैं ये अजीब बात नहीं है अजीब बात ये है कि हर कुत्ते ने एक ही situation में इस bridge से जम किया लोगों ने notice किया कि वो उसी समय इस bridge पर से जम कर लेते हैं जब यहां का मौसम साफ होता है और दूसरी अजीब बात ये है कि हर कुत्ता इस bridge के एक ही जगा पर से जम करता है और वो भी साफ मौसम में और ज़ादार कुत्ते जो जम करते हैं उनके लंबे लंबे बाल होते हैं हालकि इसको उम लोग explain नहीं कर सकते पर बहुत सारे theories है ज़ादा कर लोगों का मानना है कि इस bridge पे कोई भूतिया ताकत है जो इस bridge पे कुत्तों को suicide करने पे मजगूर कर देती है यहां की एक बहुत ही famous कहानी है जो कहती है कि रात के समय एक आदमी अपने बच्चे के साथ इस bridge पे खेल रहा था उसे बहुत ही आजीब सा कुछ महसूस होता है और उसी आजीब sensation के चलते वो अंजाने में अपने बच्चे को उपर से गिरा देता है और वो खुद भी गिर जाता है बच्चा तो मर जाता है पर वो खुद किसी भी तरह कम चोड़ के चलते बच जाता है जब पुलिस ने उससे पूछा तो उसने कहा कि उस समय उसे कोई होस नहीं था कि उसके साथ क्या हो रहा है वहां के लोकल लोगों का मानना है कि जिस दिन उस बच्चे की मौत हुई उसी समय से ये ब्रिज हॉंटेड बन गई ऐसा माना जाता है कि कुद्टे की कई एक्स्ट सुइसाइड कर लेते हैं Royal Society for Protection of Birds के जान वर विशेशग्य डेविड सेक्स्टन ने फाइनली एक साइंटिफीक तरीके से ये खोजने की कोसिष की कि आखिर ये डौग सुइसाइड क्यों कर लेते हैं डेविड सेक्स्टन ने ये खोज निकाला कि ब्रीच के नीचे से माईस और मिंग की गंध आती है और सायद इसी के चलते ये कुत्ते उस तरफ आकरशित हो जाते हैं इस बात को प्रूफ करने के लिए उन्होंने एक खेत में माईस और मिंग की गंध फैला दी और देखा की कुत्तों का क्या रियाक्शन होता है दस कुत्ते में से दो कुत्तों को उस गंध से कोई फर्क नहीं पड़ा पर बाकी आठ कुत्ते उस गंध की तरफ आकरशित हो गए इस थेओरी ने आखिरकार हमें scientifically proof करी दिया कि पिछले 50 सालों से ये कुत्ते यहाँ पर suicide क्यों कर लेते हैं है ना नहीं मैंने नहीं इसलिए कहा क्योंकि वहां के निवासियों ने ये दावा किया है कि दसकों से यहाँ पर कोई माईस या मिंक नहीं है जौन जोएस नाम का एक हंटर है जो इस जगह पे 50 साल से रहते आ रहा है है उन्होंने ये कहा there is no mice and mink around here I can tell you that with absolute certainty इसका मतलब ये mice और mink अभी कुछ साल पहले सही आया है पर उसके पहले भी तो कुट्टे वही रेट से स्विसाइड करते थे और ये mice और mink वाली theory हमें ये भी नहीं संजा सकती कि ये कुट्टे उस bridge की एक ही जगह से स्विसाइड क्यों करते है इस दुनिया में और किसी bridge पे तो हैसी कोई घटना record नहीं की गई इसका exact answer हमें अधन ओहायो में बहुत ही बड़ा जमीन के घेरे को खरीदा उस जमीन को US government एक national park को बनाने के लिए खरीदी थी US government ने उस जगह को पूरी तरह से खाली करवा दिया था और वहां के लोगों को shift करा दिया था एक नए जगह पे जहां पे वही सुविदा एवेलेवल थी जितने भी घर बच गए थे उसे government ने पूरी तरह से जला डाला था अजीब बात यह है आज तक वो national park वाली project complete नहीं हुई जी हाँ आज तक नहीं और इसी के चलते विचारकों को मानना है कि government national park बनाने के लिए नहीं बलकि किसी और बढ़ी वजह के लिए वहां के लोगों को हटाया था उस वजह के बारे में आज तक किसी को नहीं पता चला पर बहुत सारे conspiracy theories निकाली गई सबसे common theory ये कहती है कि उस समय उस सहर में कोई chemical experiment किया गया था जिसके चलते वहां के लोग mutate हो गए थी mutation सरीर में एक तरह की change होती है जो सरीर में मौजूद DNA की level में होती है ये natural causes से भी हो सकती है और chemical causes से भी जो chemical causes से होती है वो किसी भी इंसान को बहुत ही अजीब बना सकती है उसे mutate कर सकती है विचारकों का मानना है कि उसी chemical experiment के चलते chemicals पूरे सहर में फैल गई थी और वही chemicals कई लोगों की mutation की कारण बन गई थी विचारकों का मानना है कि जब government लोगों के घरों में आग लगाई थी तभी उन्होंने उन mutated इंसानों को जला डाला था ताकि उस experiment की भनक किसी को ना पड़े अब इस point में दम बहुत है अब आप ही सोचिए एक land area जो national park बनाने के लिए खरीदी गए थी उस जगह पर आज तक कोई park नहीं बना और ये आज तक पूरी विरान पड़ी है ये बात तो बढ़ी आजीव है मतलब कुछ तो रहस्य मैं है इस जगह पे तो इन पांच जगह में से आपको सबसे इंट्रेस्टिंग कौन सा लगा नीचे कॉमेंट करना मत भूलिएगा इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेर करना मत भूलिएगा और मैं हर दो दिन में ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो अपलोड करता रहता हूँ इस लिए इस चैनल को सब्सक्राइ करना मत भूलिये लग